अपनी कमाई का एक हिस्सा एलविश उडाते हैं इन तीन गल्फ्रेंडों पर एक नहीं बलकि तीन तीन लड़कियों को हैंडल करते हैं एलविश बिग बॉस में खुद किया खुलासा कीरती महरा को दे चुके हैं धोखा बेबी का या अन्शी का अब बिग बॉस में किसको बनाया अपनी नई प्रेमी का खुब कमाते हैं अलविश यादव और अपनी कमाई का एक हिस्सा लुटा देते हैं इन गल्फ्रेंड ओफर अलविश के प्यार में पागा लंशी का बोली ये अगर शादी को हा कर दें तो घुंगड भी रख लूँ हमेशा चर्चा में रहने वाले अलविश यादव की नीजे जिन्दिकी के बारे में भी लोग जानने को उत्सुक रहते हैं इतना पैसा कमाने वाले अलविश के मिलियन से फॉलोवर्स हैं उसमें से ऐसी कई लड़किया भी होंगी जो अलविश को पसंद भी करती हैं लेकिन हमेशा लड़कों से घिरे रहने वाले एलविश के लिए मन में ये सवाल उठता ही है क्या उनके जीवन में भी कोई ऐशी है जिसे वो पसंद करते हैं आपको बता दे इस मामले में एलविश कोई कच्चे खिलाडी नहीं है उनकी एक नहीं बलकि तीन तीन गल्फरेंड रहे चुकी है जिसमें से एक तो उनके दिल के बहुत ही करीब थी वो कौन थी और उनका ब्रेक अप कैसे हुआ ये आपको आगे वीडियो में पता ही चल जा क्योंकि ये बाते तो सब जानते हैं कि एलविश और आशिका की बीच में बिग बॉस में एंट्री लेने से पहले ही अनबन चल रही थी एलविश यादव ने एक वीडियो में आशिका को ना सिर्फ बॉड़ी शेम किया बलकि उन्हें जम कर रोस्ट भी किया है इस बीच ब दोनों एक दूसरे के टाइप के हैं आशिका का मानना है कि एलविश और आशिका एक दूसरे के शाथ रिलेशन्शिप में रह सकते हैं इस वीच एलविश बताते हैं कि कैसे उनके घर में औरते घूंगड रखती हैं जिस पर रियक्ट करते हुए आशिका कहती हैं कि उनके लिए तो वहां घूंगडवी रखने के लिए तैयार है इस वीच एलविश यादव सर में से लाल हो जाते हैं बेबी का के बाद अब आशिका भी उन पर प्यार के डोरे डाल रही है वहीं उनसे जब पूछा गया कि बिग बास के बाहर आपकी कोई गलफरेंड है जिस पर बो इस पर एलविश कहते हैं कि हाँ मेरी बाहर तीन गलफरेंड है बेविका कहती है कि हाँ भारती ने बताया था जिस पर एलविश कहते हैं कि भारती मेरी बच्पन की दोस्त है उससे सब पता है एलविश कहते हैं कि भारती ने बोला कि आपकी तो पक्का वहार गलफरेंड हो एलविश को लेकर कहा कि तुम जिस तरह किसी लड़की को अपने पास नहीं आने देते और जिस तरह मनिशा से दूर भागते हो उससे तो साब पता चलता है कि तुम्हारी वहार गलफरेंड है जिसके लिए तुम स्टेंड लेते हो आपको बता दे एलविश का एक वार दिल त काफी पसंद गया था कपल एक दूसरे के काम को सपोर्ट करते थे और हमेशा ही एक दूसरे का शाज भी देते थे वहीं खबरों के मताबिक दोनों का किसी कारान से एक बड़ा जगडा हुआ था जिसके चलते दोनोंने अपने रास्ते को अलग कर लिया था वेरे रपोर्ट इन्फोडस्क 24